मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम लोग पढ़ेंगे Digestion. Digestion क्या होता है, कोई चीज़ हम लोग जब खाते हैं तो वह कैसे डाइजेस्ट हो जाता है, हम लोगों को एनर्जी कहाँ से मिलती है, जब हम लोग जब नहीं खाते हैं तो क्यों हम लोगों को कमजोरी फील होने लगती है, ठीक, ये सब के बारे में हम लोगों को पढ़ना है। ठीक, तो शुरुआत करते हैं टेस्टिंग से। देखिए टेस्ट हमको कहाँ से मिलता है, तो जब हम लोग कुछ खाते हैं, जैसे ही वह खाना जीभ के टच में आता है, टंग के टच में आता है, तो हम लोग को टेस्ट महसूस होता है। ठीक है, तो ये टंग का काम क्या वर्क है, यह टेस्ट बताता है कि खट्टा है, मीठा है, तीखा है। ठीक है, चलिए शुरुआत होता है। We eat a variety of food. हम लोग कई तरह का फूड यूज करते हैं, जैसे milk, meat, fruits, eggs, rice, vegetables, chapatis, dal, curds and some food that we eat every day. प्रतिदिन हम लोग इस सब में से खाते हैं, कुछ खाते हैं कुछ नहीं भी खाते हैं, लेकिन पर डे मीन्स व्हाट कि वीक में कभी ना कभी इस सब में से हम लोग जरूर खाते हैं। Food contains substances called nutrients. ये जो फूड हम लोग खाते हैं इसमें क्या होता है, इसमें न्यूट्रिएंट्स होता है। न्यूट्रिएंट्स क्या होता है, तो न्यूट्रिएंट्स होता है कार्बोहाइड्रेट्स, विटामिन्स, मिनरल्स, ये सब न्यूट्रिएंट्स होता है। इसी का यूज हम लोग करते हैं न्यूट्रिएंट्स का ही। ठीक, the food contains substances called nutrients that keep our body healthy. यही हम लोग के बॉडी को, शरीर को क्या करता है, हेल्दी रखता है, स्वस्थ रखता है। These nutrients cannot be use directly by the body. ये न्यूट्रिएंट्स बॉडी डायरेक्ट यूज नहीं करता है। ऐसा नहीं कि हम लोग खाना खाए और न्यूट्रिएंट्स शरीर को मिल गया, नहीं, एक लंबा प्रोसेस होता है, उस प्रोसेस के द्वारा न्यूट्रिएंट्स हमारे बॉडी को मिलता है। As soon as we put some food in our mouth, it is broken into a small pieces by our teeth. क्या होता है कि जैसे ही हम लोग भोजन को अपने मुंह में रखते हैं तो क्या होता है, हमारा दांत जो है उसे छोटे-छोटे टुकड़ों में क-, तोड़ देता है। ठीक, as we chew the food it mixes with saliva. जिससे हम लोग भोजन को चबाते हैं तो क्या होता है, यह किससे मिल जाता है, saliva से। Saliva क्या होता है, तो जो लार मुंह में निकलता है ना, स्पीट लार, वही लार को saliva कहते हैं। ठीक, यह क्या होता है, खाना के साथ मिल जाता है। अब मिलने से क्या होता है कि खाना हमारा ये सॉफ्ट हो जाता है और थोड़ा सा गीला हो जाता है, जिससे हमको निगलने में सहायता मिलती है। ठीक, ये saliva क्या करता है, देखिए saliva contains a substance which breaks starch into in the food to the glucose. Saliva का वर्क क्या है, यह स्टार्च को ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है। याद रहेगा, what is the work of saliva, the saliva convert starch in the food to the glucose. The tongue is help in mixing the food pieces with the saliva. अब जीभ, टंग का वर्क क्या है, तो यह जो फूड पीसेज है उसको saliva से मिक्स करता है, जीभ चारों तरफ घुमा घुमा के। This makes the food soft and moist. यह फूड को सॉफ्ट और मॉइस्ट बनाता है। जहाँ जहाँ अंडरलाइन किए हैं बच्चों, आप लोग बुक में भी अंडरलाइन कर लीजिएगा क्योंकि ये सब इंपॉर्टेंट लाइन्स है। ठीक, अब आइए आते हैं Digestion system पर। Digestion system में कैसे डाइजेस्ट होता है, तो यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन है what is digestion. Digestion is the process of breaking down of food into simpler substances that can be used by our body. देखिए Digestion में क्या होता है कि फूड को सिंपलर सब्सटेंसेस मीन्स व्हाट, कि छोटे छोटे टुकड़े में उसे न्यूट्रिएंट्स को बाहर निकाल देता है और वही न्यूट्रिएंट्स हमारा बॉडी यूज करता है। तो ये कंप्लीट प्रोसेस को Digestion कहते हैं। The organs of the body that help us to digest food are the, माने कौन कौन ऑर्गन्स फूड को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है, तो है माउथ, मुंह, stomach, पेट, small intestine, large intestine. ठीक, these organs together make our digestive system. तो which organs makes our digestive system, कौन कौन ऑर्गन digestive system बनाता है, तो mouth, stomach, small intestine, large intestine. ठीक, ये सब मिलकर के Digestion, digestive system बनाता है। क्लियर है। अब देखिए फिगर को ध्यान दीजिए, ये जो अंदर में ये small intestine है, देख रहे हैं ना, अब बाहर बाहर जैसे है ये है large intestine. ठीक है बच्चों, ये जो बीच में जो ढका हुआ है यही stomach है। हमारा खाना जो मुंह से होकर के गला के द्वारा, इसे गुलेट कहते हैं, गला ग्रीवा, उसके द्वारा stomach में आता है। ठीक, और फिर यह stomach से जाता है small intestine में, और small intestine से फिर यह large intestine में जाता है। और जो अनडाइजेस्टेड फूड है जिसकी ज़रूरत हमारे शरीर को नहीं है वह बाहर निकल जाता है। ठीक है, अब देखिए food that enters our mouth is chewed and broken down into sim-, uh, smaller pieces by our teeth. Saliva or the spit in our mouth makes the food wet and easy to swallow. Saliva has juice which start the process of digestion in the mouth. However, the food swallow is not yet fully digested. The food from our mouth is passed through the gullet into the stomach. ध्यान दीजिए, क्या बताया आपको कि हम लोग भोजन को मुंह में लेते हैं तो हमारा जो टीथ है, दांत है, वह छोटे छोटे टुकड़े में कन्वर्ट कर देता है और टंग के द्वारा क्या होता है, saliva और फूड आपस में मिक्स हो जाता है। ठीक, saliva क्या करता है कि स्टार्च को ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देता है। मीन्स कि आपसे अगर कोई पूछे कि भोजन का, फूड का Digestion कहाँ से शुरू होता है, तो it starts from our mouth, मुंह से शुरू होता है। यह क्या करता है कि स्टार्च को ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देता है और हमारे फूड को ये थोड़ा मॉइस्ट और क्या करता है, है ना, सॉफ्ट बना देता है। जो टंग हमारे मुंह क्या करता है, जीभ के द्वारा हम लोग ये गुलेट, गुलेट में ग्रीवा होता है जो गला में होता है, गला, ठीक, वह गला से होते हुए stomach में जाता है, पेट में चला जाता है। अब जब पेट में चला गया खाना, stomach में चला गया, तो वहाँ पर एक एसिड निकलता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। वह क्या करता है, तो भोजन में जो भी कीटाणु होते हैं उसको वह मार देता है, ठीक। मतलब क्या कि जो एसिडिक मीडियम बनाता है stomach में, ठीक है, वह गलती से अगर हम लोग खाना के साथ कोई छोटा मोटा कीड़ा मकोड़ा भी खा गए हैं तो वो क्या करता है, stomach में वो मार मर जाता है। क्यों मर जाता है? तो due to hydrochloric acid. It is further broken down by the digestive juice in the stomach. Now the partially digested food enters the small intestine. अब जो थोड़ा सा डाइजेस्ट हुआ है food वह small intestine में चला जाता है, where it is further digested by the juice of the intestine. अब intestine से भी बहुत सारे जूस निकलते हैं, यह small intestine में जाता है, यहाँ वाला, यहाँ से बहुत सारा जूस निकलता है। इस small intestine में छोटे छोटे छिद्र होते हैं, रुआ टाइप का, कैसे हम लोग हाथ में रुआ होता है ना बाल वाला, वैसे ही अंदर में छोटे छोटे रुआ होते हैं। उससे वो क्या करता है, ऑब्जर्व करता है किसको, nutrients को। माने भोजन का digestion यहीं से कंप्लीट digestion होने लगता है, ठीक। तो small intestine में गया, where it is further digested by the juice of the intestine. When the food is completely digested. देखिए यही small intestine में nutrients ऑब्जर्व होते हैं और फिर ब्लड में मिल करके पूरे body में जहाँ तहाँ जाते हैं, जिससे हमको एनर्जी मिलता है। It is observe in the blood. देखिए यहीं पर ब्लड में ऑब्जर्व होता है। कहाँ पर ब्लड में ऑब्जर्व होता है food? तो small intestine में। याद रहेगा बच्चों कि food हमारा ब्लड में कहाँ ऑब्जर्व होता है, तो in small intestine. The blood then takes the food to all parts of our body to give us energy. यही ब्लड जो है भोजन को, nutrients को पूरे शरीर में ले जाता है, जहाँ से हमको एनर्जी मिलती है। Food that cannot be digested goes into the large intestine. जो food डाइजेस्ट नहीं होता वह कहाँ जाता है, large intestine में। देखिए यहाँ पर ये जो है ना बाहर वाला, इसमें चला जाता है, ठीक। हाँ, the water from the undigested food is absorbed and it become solid. यही large intestine में क्या होता है, वाटर का ऑब्जर्वेशन होता है। अगर आपसे कोई पूछे कि हमारे, हम लोग जो पानी पीते हैं, food में जो वाटर होता है वह कहाँ ऑब्जर्व होता है, तो large intestine में। This solid waste is passed out of our body as faeces. Faeces मतलब यहाँ से हमारा जो अनडाइजेस्टेड food है वो बाहर निकल जाता है एनल के द्वारा, ठीक। अब देखिए टंग के बारे में, our tongue is covered with a small bumps. हमारे जीभ पर चारों तरफ से एक छो-, छोटा बम्प्स से कवर रहता है, ठीक, known as the taste buds. इसी को taste buds कहते हैं। इसी के द्वारा हमको अलग अलग टेस्ट महसूस होता है, ठीक है।
अब हम लोग पढ़ेंगे व्हाट इज फेमिन। फेमिन क्या होता है? अकाल होता है, ठीक। हम लोग देखते हैं कि कोई कोई खाने के बिना मर जाता है, ठीक। ऐसा कब होता है? जैसे ये अकाल का, का कैसे पड़ता है? जिसे खाना नहीं मिलता है। क्यों नहीं मिलता है? जिसे मान लीजिए कभी बाढ़ वगैरह आ गया, सूखा पड़ गया, तो क्या होता है, खाने की दिक्कत हो जाती है, उसी समय अकाल पड़ता है। अकाल पड़ने का दो कारण होता है, एक होता है नेचुरल कारण और दूसरा होता है मैन मेड कारण। नेचुरल कारण में वही हो गया, फ्लड हो गया, ठीक, ड्राउट हो गया। फ्लड मीन्स बाढ़ आ गया चारों तरफ से, ठीक। तो बाढ़ आ जाएगा तो क्या होगा, फिर खाना तो नहीं मिलेगा लोगों को, ठीक। तो क्या हो जाएगा, फेमिन, अकाल पड़ जाएगा। कोई पूछे व्हाट इज फेमिन, ठीक। देखिए every year our farmer produce a lot of food grains, हमेशा फूड ग्रेन्स का उत्पादन होता है, लेकिन क्या होता है कि कभी-कभी सूखा पड़ जाता है तो उत्पादन नहीं होगा, या बाढ़ आ गया तो सारा फसल नष्ट हो जाता है। देखिए sometime there is insufficient food available, कभी-कभी कम फूड अवेलेबल रहता है, ठीक। And shortage makes many of our people go without food. अब इसके कारण क्या होता है कि बहुत सारे लोग बिना भोजन के रहते रहते हैं। Such a condition is called famine, इसी को फेमिन अकाल कहा जाता है। तो व्हाट इज फेमिन, तो यहाँ से आप लिख सकते हैं famine could be caused by the human made and factors और नेचुरल फैक्टर्स। अकाल क्यों पड़ता है? तो मानव के द्वारा और प्रकृति नेचुरल द्वारा। नेचुरल कौन कौन हो गया? तो फ्लड हो गया, ड्राउट हो गया, सूखा और बाढ़। और मैन मेड क्या होता है कि कोई कोई क्या करता है कि खाना को एक जगह जिसे, अ, कलेक्ट कर लेता है, उसको सप्लाई ही नहीं करेगा, ये सोच कर कि हम हाई रेट पर बेचेंगे। इस कारण से भोजन का शॉर्टेज हो जाता है, महंगा हो जाता है और अकाल पड़ती है, ठीक। कभी-कभी क्या होता है कि सूखा में चूहा वगैरह जो होता है ना, जैसे मान लीजिए खेत में आपने बीज बोया और चूहा क्या करता है, उस बीज को खा जाएगा, तो फिर आपका तो प्रोडक्शन होगा नहीं, उससे भी अकाल पड़ती है। आपको वार्म अप के लिए दिया गया है, देखिए natural calamities like tsunami and earthquakes also destroy crops leading to famine. जैसे कभी-कभी सुनामी आता है ना, भूकंप है ना, भूकंप आ गया, सुनामी कहा जाता है। समुद्र में जो तरंगे उठती हैं, बड़ी-बड़ी तरंगे, उसको सुनामी कहा जाता है। अर्थक्वेक, भूकंप, उससे भी अकाल आता है, ठीक। ये वार्म अप के लिए आप लोग पढ़ लीजिएगा, है ना, पूरा जो बताए वही सब समझ दिया है। और इधर क्वेश्चन आंसर है जो आपको धीरे-धीरे बारी-बारी ये सब क्वेश्चन आंसर आपको कराया जाएगा। फिल इन द ब्लैंक्स है, ठीक, जितना आपको अंडरलाइन किए हुए सबका आंसर इसी से मिल जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले क्लास में एक नए वीडियो और नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक यू।